Hello everyone, welcome to the channel. Today our topic is conversion of month into days. तो सबसे पहले जैसे आपको ऑलरेडी पता होगा कि वन Month किसके इक्वल होता है, थर्टी days या थर्टी वन days के। बट यहाँ पर हम क्वेश्चन को सोल्व करते टाइम वन Month किसके इक्वल लेंगे, थर्टी days के इक्वल लेंगे। क्लियर? अब आपको ये पता है कि एक Month में थर्टी days हैं, ठीक। ऐसे अगर हमें टू Months का निकालना हो, टू Month में कितने days होंगे, टू Month, तो क्या करेंगे हम, थर्टी को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, थर्टी मल्टीप्लाई टू, तो किसके इक्वल आ जाएगा वो, सिक्सटी days के इक्वल आ जाएगा। ऐसे ही हमें थ्री डे Month का निकालना हो तो थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, वन Month में थर्टी days है, वन Month किसके इक्वल है, थर्टी days के इक्वल है। ऐसे ही हमें five month, twelve month, sixteen month means हमें उसी नंबर से मल्टीप्लाई करते जाना है। थर्टी को टू थ्री फोर जिस जितने Month का हमें फाइंड आउट करना है उसी नंबर से हमें मल्टीप्लाई कर देना days को, तो हमारे पास टोटल days आ जाएंगे। ठीक, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को हम सोल्व करेंगे। हमारे पास जैसे कि टू क्वेश्चंस हैं, वन क्वेश्चन है फोर्टी एट Month और सेकंड क्वेश्चन है twelve month six days. First question है forty eight month, forty eight month में कितने days होंगे वो हमने कैलकुलेट करने हैं। ठीक, सबसे पहले आप फोर्टी एट Month को कैसे लिख सकते हो, forty eight month, forty eight multiply one month, जैसे कि मैंने लास्ट क्वेश्चंस में भी आपको करवाया है, इसी पैटर्न से मैंने करवाया आपको फोर्टी एट मल्टीप्लाई वन Month. तो आप हमारे पास ये बन गया वन Month, वन Month के प्लेस पे हम पुट कर देंगे थर्टी days, तो यहाँ पुट कर देते हैं, फोर्टी एट को एज it is लिखेंगे, मल्टीप्लाई वन Month के प्लेस पे पुट करेंगे थर्टी days. नेक्स्ट अब मल्टीप्लाई कर देंगे फोर्टी एट को थर्टी से, जीरो को एज it is लगाएंगे, थ्री को फोर्टी एट से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, थ्री एट सा ट्वेंटी फोर, टू कैरी होगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और two fourteen, one thousand four hundred forty days. अब यहाँ पर सेम वही पैटर्न बन गया, जैसे कि टू Month का निकालना हो तो टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ट्वेल्व Months का निकालना हो तो हम थर्टी days को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देते हैं। सेम हमने ऐसे यहाँ पर किया, फोर्टी एट Months का फाइंड आउट करना था तो हमने थर्टी days को फोर्टी एट से मल्टीप्लाई कर दिया।
क्लियर? तो ये इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। I hope you clear this topic. Now next question is 12 months 6 days. अब इस क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में क्या डिफरेंस है? यहाँ पर हमें 12 Months गिवन है, यहाँ पर 48 Months गिवन है, बट यहाँ पर हमें 6 days एक्स्ट्रा लिखे हुए हैं साथ में, Month के साथ साथ में क्या लिख दिया, 6 days. हमें कन्वर्ट किसमें करना है? कन्वर्ट करना है days में। तो ये ऑलरेडी days में कन्वर्ट है, इसको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है इस पार्ट को, ठीक। हमें 12 Months को कन्वर्ट करना है, तो इसको हम फर्स्ट लिखेंगे 12 Months प्लस 6 days. हम क्या करेंगे, जब इसको days में कन्वर्ट कर देंगे उसमें ये 6 days ऐड कर देंगे। तो इसको नेक्स्ट लिख सकते हैं हम 12 Months, 12 को लिख मल्टीप्लाई 12 मल्टीप्लाई 1 Month plus 6 days. Next 1 Month, 1 Month किसके इक्वल है? 1 Month इक्वल टू 30 days. पुट कर देंगे 12 multiply 30 days plus 6 days. Clear? Next multiply कर लेते हैं, 12 मल्टीप्लाई 30, 360 days plus 6 days. Next ये भी days और ये भी हमारे पास days आ गए, इन दोनों को क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे। तो इसको ऐड कर लेते हैं, 360 plus 6, 366 days. This will be our answer. I hope you clear this topic. तो नेक्स्ट सेशन में करते हैं नेक्स्ट टॉपिक।